Hello everyone, you are welcome to Mining Knowledge YouTube channel. आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Belt Conveyor के बारे में। आज का टॉपिक है Belt Conveyor. चलिए शुरू करते हैं। Belt Conveyor किस लिए यूज़ किया जाता है? पहले कोल प्रोडक्शन और कोई भी मिनरल प्रोडक्शन के लिए प्रोडक्शन के बाद उसको ट्रांसपोर्टेशन एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसपोर्टेशन डिफरेंट वे में होता है। जैसे टॉप गाड़ी से ट्रांसपोर्टेशन होता था, हॉलेज एंड टॉप गाड़ी। उसके बाद कोई भी लोड कैरिंग कार जैसे शटल कार हो गया या रैम कार हो गया, इससे ट्रांसपोर्टेशन होता था, अभी भी हो रहा है। लेकिन एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है Belt Conveyor. ये भी एक तरीका है मटेरियल ट्रांसपोर्टेशन का, जो एक जगह से दूसरे जगह में मटेरियल ट्रांसपोर्टेशन करता है। एक ड्राम का द्वारा कंटिन्यूएशन belt रहता है और ड्राम ड्राम ड्राइव ड्राम और टेलन ड्राम से अटैच किए हुए belt कंटिन्यू चलता है और उसका ऊपर मटेरियल एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसपोर्ट होता है। Belt Conveyor सिस्टम ट्रांसपोर्टेशन को किस Mines में यूज किया जाता है? ज़्यादातर सेमी मैकेनाइज Mines या हाईली मैकेनाइज Mines में यूज किया जाता है, क्योंकि belt belt installation का लिए बहुत कॉस्टली है। एक belt भी कॉस्टली है, इसका जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है टोटल ओवरऑल कॉस्टली है। तो जहाँ पे प्रोडक्शन बहुत हाई है उस जगह में यानी मैकेनाइज या सेमी मैकेनाइज Mines में Belt Conveyor इंस्टॉल किया जाता है। किस लिए यूज किया जाता है? ओ एम एस इंक्रीज करने के लिए या टारगेटेड प्रोडक्शन अचीव करने के लिए आ, मेरा Belt Conveyor इंस्टॉल किया जाता है। जो मैनुअल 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 ऑपरेशन से आ, या दूसरा कोई टॉप एंड हॉलेज हॉलेज गाड़ी से ये अचीव नहीं कर पा रहा था, तो इसीलिए Belt Conveyor इंट्रोड्यूस किया गया है। चलिए देख लेते हैं Belt Conveyor का कुछ important features. Belt conveyor belt conveyor different layer wise belt conveyor का अगर कंस्ट्रक्शन हम देखें तो उसका डिफरेंट लेयर से Belt Conveyor फॉर्मेशन होता है। जो एक एक, एक इसको लेयर का कहा जाता है करकस, एक एक लेयर या टोटल ओवरऑल लेयर को कहा जाता है करकस, जिसका ऊपर और जो लेयर रहता है आउटर लेयर, वो कभी कभी पीवीसी और रबर रबर से बना हुआ रहता है। पीवीसी रहने का एक एडवांटेज है कि वो फायर रेजिस्टिव है, जो अंडरग्राउंड Mines के लिए एप्लीकेबल होता है, अंडरग्राउंड Mines में परमिसेबल है। अंडरग्राउंड Mines के लिए पीवीसी कोटेड belt यूज किया जाता है। Belt Conveyor का स्पीड वेरी करता है usually zero point seven five metre per second से तीन metre per second, as per requirement, as per capacity इसको एडजस्ट किया जा सकता है मोटर कैपेसिटी का हिसाब से, जहाँ पे जैसे ज़रूरत है उस हिसाब से स्पीड एडजस्ट किया जा सकता है। Belt विड्थ कितना वेरी करता है? Belt का विड्थ छः में छः सौ एम एम से लेके छः सौ एम एम, आठ सौ एम एम, हज़ार एम एम, बारह सौ एम एम, चौदह सौ एम एम तक belt का विड्थ मिल सकता है। जहाँ पे जितना कैपेसिटी पर आवर और पर डे कितना कैपेसिटी है उस हिसाब से मेरा width of the belt select होता है और इंस्टॉल किया जाता है।
Belt conveyor कितना मैक्सिमम एंगल तक इंक्लिनेशन तक इंस्टॉल किया मतलब ऑपरेट कर सकता है स्मूथली वन इन फोर ग्रेडियंट तक वन इन फोर ग्रेडियंट तक Belt Conveyor स्मूथली ऑपरेशन कर सकता है। और पीवीसी को पीवीसी कोटेड belt के लिए मैक्सिमम एंगल ऑफ इंक्लिनेशन होता है सोलह डिग्री। Belt Conveyor जब रनिंग होता है तो इसका स्टॉपेज के लिए थ्रस्टर टाइप ब्रेक का यूज होता है। Thruster type special type brake इसे Belt Conveyor के लिए यूज होता है। और इंक्लिनेशन कहीं इंक्लाइन में अगर belt मेरा belt चलता है तो इंक्लाइन ऑपरेशन के लिए belt अगर पीछे ना भागे, पीछे बैक कर जाए तो उसका ऊपर जो मटेरियल रहता है, जो ट्रांसपोर्ट करता है जिस मटेरियल, वो बैक मूवमेंट के लिए क्या होता है, टेलेंट में बहुत सारे मटेरियल जमा होके डेंजरस ओकरेंस का या कोई बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। इसीलिए उसको जो बैकवर्ड मूवमेंट उसको होल्ड प्रिवेंट करने के लिए होल्ड बैक प्रोवाइड किया जाता है। होल्ड बैक स्पेशल अरेंजमेंट से रैचेट एंड फॉल अरेंजमेंट द्वारा ये होल्ड बैक प्रोवाइड किया जाता है, जो कि कोई भी इंक्लाइन इंक्लाइन में बैकवर्ड मूवमेंट प्रिवेंट करता है। चलिए Belt Conveyor का कुछ लिमिटेशन है और ड्रॉबैक है, उसका जन जान लेते हैं। Belt Conveyor एक कॉस्टली कॉस्टली है, जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट बहुत हाई होता है, क्योंकि इसका belt belt का कॉस्ट, मोटर का कॉस्ट और बहुत सारे जो स्ट्रक्चर का ज़रूरत पड़ता है, ये सब कॉस्ट बहुत हाई होता है, तो इनिशियल एक इन्वेस्टमेंट ज़रूरत पड़ता है। Belt Conveyor installation के लिए कोई staggered staggered way road way prefer नहीं होता है। स्ट्रेट है straight way belt conveyor installation के लिए प्रेफरेबल है और इजी है। अगर कहीं बेंडिंग आए तो बेंडिंग के लिए फिर दोबारा आपको दूसरा ड्राइव बैठाना पड़ता है, तो उसका इंस्टॉलेशन कॉस्ट और बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो स्ट्रेट और रोडवे प्रेफरेबली यूज किया जाता है Belt Conveyor installation के लिए। मैक्सिमम लंप साइज belt द्वारा जो ट्रांसपोर्ट किया जाता है वो half of the belt width, यानी belt विथ जितना है उसका हाफ, मैक्सिमम हाफ तक लंप साइज को ट्रांसपोर्ट कर सकता है belt द्वारा। लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, आ, क्योंकि बहुत सारे problem length of the belt increase हो जाता है तो उसका मोटर का कैपेसिटी ज़्यादा लगता है, कहीं कहीं belt ऑन साइड हो जाता है तो उसके लिए भी मेंटेनेंस कॉस्ट बढ़ जाता है। और इसका ओवरऑल जो मेंटेनेंस कॉस्ट लॉन्ग डिस्टेंस के चलते ज़्यादा हो जाता है और कहीं पे एक पर्टिकुलर पॉइंट में अगर कोई प्रॉब्लम दिखा दे तो पूरा होल्ड belt लाइन स्टॉप हो जाता है। इसीलिए लॉन्ग ट्रांसपोर्टेशन के लिए Belt Conveyor यूज होता है, लेकिन उतना स्मूथली एफिशिएंसी नहीं दे पाता है।
वाटरी गैलरी या वाटरी कोई भी रास्ता के लिए, रोडवे के लिए जहाँ पे मान लीजिए belt चल रहा है उसमें कहीं वाटर का एक्युमुलेशन हो रहा है तो उसमें स्लिपरी belt स्लिपिंग का चांस ज़्यादा रहता है, तो उसमें एक प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। अगर मटेरियल जो ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है belt का ऊपर, belt का ऊपर जो मटेरियल ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है वो अगर स्लरी मटेरियल है तो वो भी ड्राइव ड्राम या डिस्चार्ज ड्राम में जाके उसका फ्रिक्शन ज़्यादा नहीं मिलता है तो वो स्लिप का चांस ज़्यादा रहता है, स्लिप करता है, यानी प्रोडक्शन हैम्पर होता है। High inclination create problem like tail end jam by returning loose materials. अगर इंक्लिनेशन कहीं ज़्यादा हो जाता है, जैसा मेन इंक्लाइन में अगर belt बैठा रहता है तो कभी कभी स्लरी मटेरियल क्या करता है, बैक करके मेरा टेल एंड ड्रम का पीछे आके जमा हो जाता है और जम कर देता है belt को, यानी कि belt बंद हो जाता है, प्रोडक्शन भी रुक जाता है, प्रोडक्शन हैम्पर होता है। तो हाई इंक्लिनेशन के लिए ये ज़्यादा प्रेफरेबल नहीं है। Advantage of belt conveyor, belt conveyor use करके क्या क्या मेरा एडवांटेज मिलता है? Belt Conveyor यूज करके हाई कोल प्रोडक्शन, ज़्यादा प्रोडक्शन अचीव कर सकता है क्योंकि ये कंटिन्यूएशन एक प्रोसेस है, Belt Conveyor ट्रांसपोर्टेशन प्रोसेस है। High rate, more efficient, low transportation cost possible है और high output O M S output per man shift achieve कर सकता है Belt Conveyor द्वारा, क्योंकि ये कंटिन्यूस प्रोसेस है। जैसे कंटिन्यू ऑफ belt में मटेरियल देते रहिएगा तो वो कंटिन्यू वो ट्रांसपोर्ट करता रहेगा belt में और दूसरा belt में वो डिस्चार्ज करेगा। लो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है कंपेरेटिवली अदर रोडवे जो ट्रांसपोर्टेशन है रोडवे, उसके चलते इसका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बहुत ज़्यादा होता है। इसका Belt Conveyor installation के बाद maximum safety smooth operation achieve कर सकता है। Only one belt operator drive में ओनली वन belt ऑपरेटर बैठ के पूरा होल लेंथ ऑफ belt देख सकता है या चला सकता है। कई 400 मीटर, 500 मीटर, 1000 मीटर तक belt लेंथ को वो एक आदमी ऑपरेट कर सकता है। इसके लिए कोई एडिशनल कोई आदमी की ज़रूरत नहीं पड़ता है। Can be transport coal upward upward direction, downward direction, level direction, कोई भी डायरेक्शन में कोल ट्रांसपोर्ट हो सकता है और मटेरियल ट्रांसपोर्ट हो सकता है Belt Conveyor का इंस्टॉलेशन से और Belt Conveyor यूज करके। इसके लिए फ्लोर का कोई अंडुलेशन हो ये मैटर नहीं करता है, अंडुलेशन हो या स्मूथ हो, इसमें belt मेरा बैठ सकता है क्योंकि belt structure का ऊपर बैठता है और स्ट्रक्चर को भी अंडुलेशन का ऊपर बैठने के बाद उसको एडजस्ट करके इसको लेवल कर सकता है और लेवल किया जाता है तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं कर सक नहीं होता है। अंडुलेशन रोड अगर अंडुलेशन हो या थोड़ा सा अपवर्ड डाउनवर्ड हो तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं होता है। Required less time to transport more face to support CHP directly, यानी कि अंडरग्राउंड फेस से CHP या कोल हैंडलिंग प्लांट तक मेरा ट्रांसपोर्टेशन के लिए ज़्यादा समय का ज़रूरत नहीं पड़ता है। With in few minutes section में मेरा जो कटिंग चलता है या सेक्शन में जो blasting कोल होता है उस फेस अंडरग्राउंड सेक्शन या डिस्ट्रिक्ट से मेरा कोल हैंडलिंग प्लांट और CHP जहाँ पे वैगन लोड होता है वहाँ तक पहुँचने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, क्विक मटेरियल पहुँच जाता है।
अब देखिए ये जो belt हम लोग इंस्टॉल करता है तो वो कहाँ पे belt इंस्टॉल करेंगे, किस लिए करेंगे, तो इसका कुछ डिसाइडिंग फैक्टर से इसको देख लेते हैं। कितना amount of materials to be transported per hour और per day, per day per hour कितना मटेरियल्स ट्रांसपोर्ट करेंगे कोई एक माइन से, तो एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है। कौन सा मटेरियल्स हम ट्रांसपोर्ट करेंगे, कोल या रॉक या स्टोन या ओवरबर्डन क्या हम ट्रांसपोर्ट करेंगे, वो भी इम्पोर्टेंट फैक्टर है। Gradient of the belt installation, जिस रोड में हम belt को इंस्टॉल करेंगे उसका ग्रेडियंट कितना है, अपवर्ड है, डाउनवर्ड है या लेवल है, वो भी इंपॉर्टेंट फैक्टर है। Size of the final materials to be transported, जो मटेरियल्स हम ट्रांसपोर्ट करेंगे उसका साइज कितना है ये, ये भी मैटर करता है। डिस्टेंस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, कितना डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा, मीडियम लेंथ हार्डली इवन एक किलोमीटर, एक, एक Belt Conveyor का लेंथ 800 मीटर से एक किलोमीटर तक हो सकता है, उससे ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन उसका मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि अगर कहीं पे कोई एक पर्टिकुलर डिस्टेंस में मेरा प्रॉब्लम हो तो पूरा होल belt स्टॉप हो जाता है, यानी प्रोडक्शन रुक जाता है। Continuity of production, continuation process base, एक साइक्लिक प्रोसेस प्रोडक्शन जो कंटिन्यू चलता है, जैसे कंटिन्यूस माइनर में कंटिन्यू कटिंग होता है तो कंटिन्यू ट्रांसपोर्टेशन भी होता है, या इसमें कोई प्रोडक्शन का रुकावट या स्टॉपेज नहीं आता है। Power required and motive power available, यानी आ, कितना Belt Conveyor के लिए जो हमारा पावर का ज़रूरत पड़ता है तो उसका अवेलेबिलिटी और सप्लाई ठीक ठाक है कि नहीं, यानी इलेक्ट्रिक मोटर और पावर सप्लाई एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, फैक्टर है। इकोनॉमिकल फिजिबिलिटी आज हाई इनिशियल इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड, आप पहले बता चुके हैं कि Belt Conveyor को इंस्टॉलेशन करने के लिए एक इनिशियल हाई इन्वेस्टमेंट का ज़रूरत पड़ता है। तो अगर कोई एक Mines में मेरा प्रोडक्शन बहुत लो है, कम है, तो उसके लिए Belt Conveyor इसीलिए प्रेफरेबल नहीं करता है, प्रेफर नहीं करता है, क्योंकि belt installation का कॉस्ट बहुत हाई है और उस जगह में हम अगर belt को इंस्टॉल करेंगे तो मेरा जो प्रोडक्शन है वो प्रोडक्शन कॉस्ट बहुत बढ़ जाता है, प्रोडक्शन को कॉस्ट बहुत हाई हो जाता है। तो इकोनॉमिक फिजिबिलिटी एनालिसिस करने के बाद ही Belt Conveyor इंस्टॉल किया जाता है। अब चलिए कंपोनेंट्स ऑफ belt, belt जो बैठाता है, इंस्टॉल किया जाता है तो उसका क्या क्या स्ट्रक्चर का जरूरत पड़ता है, क्या क्या कंपोनेंट्स का जरूरत पड़ता है, चलिए देख लेते हैं। ड्राइविंग अरेंजमेंट्स, ड्राइविंग अरेंजमेंट्स में क्या रहता है, एक ड्रम रहता है, मोटर रहता है, गियर रहता है, गियर का गियर से जुड़ा हुआ कपलिंग रहता है और snab pulley रहता है जो ड्रम का साथ कॉन्टैक्ट एरिया इंक्रीज करता है। तो ये हो गया ड्राइविंग अरेंजमेंट्स। एक कंटिन्यू belt belt रहता है जो ड्राइव ड्रम और टेलेंट ड्रम का बीच वो एक कनेक्शन करता है जिसमें वो, वो कंटिन्यू घूमता है, तो यानी कंटिन्यू एक belt का जरूरत पड़ता है। आइडलर्स, आइडलर्स और आयरन स्ट्रक्चर belt जिसका ऊपर आयरन स्ट्रक्चर का ऊपर आइडलर रहता है और बॉटम आइडलर और साइड आइडलर, तो आइडलर का ऊपर मेरा belt रहता है और ये जो आइडलर है ये स्ट्रक्चर का ऊपर खड़ा रहता है।
एक आयरन जो स्ट्रक्चर है ये जनरली तीन मीटर लेंथ का मिलता है और ये जो रोलर है बॉटम रोलर मिलता है और टॉप रोलर टॉप रोलर फिर एक V shape V shape form में दिया जाता है, एक ट्राफ्ट फॉर्मेशन किया जाता है, जो ट्राफ्ट क्या करता है मटेरियल्स को होल्ड करता है और ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करता है। बॉटम रोलर भी लगता है, बॉटम रोलर का लेंथ ज़्यादा होता है टॉप रोलर से, क्योंकि बॉटम रोलर हॉरिजॉन्टल दिया जाता है और टॉप रोलर भी फॉर्म में दिया जाता है, तो इसके लिए बॉटम रोलर का लेंथ थोड़ा ज़्यादा होता है। आयरन चैनल ऑलरेडी बता चुके हैं, आयरन चैनल्स का लेंथ तीन मीटर का मिलता है। हर एक Mines में जहाँ पे Belt Conveyor यूज किया जाता है वहाँ पे ये आयरन चैनल स्ट्रक्चर और आइडलर और बॉटम रोलर को होल्ड कर होल्ड करने के लिए जिसका ऊपर belt बैठाया जाता है तो उसमें आयरन चैनल का ज़रूरत पड़ता है। ड्रम्स मिनिमम टू दो ड्रम्स तो ज़रूरत हो, होता ही है, ड्राइव ड्रम और टेलन ड्रम, उसका बीच में भी ड्रम का ज़रूरत पड़ता है टेंशनिंग देने के लिए और लुप टेकअप के लिए जो ड्रम का ज़रूरत पड़ता है तो बीच में एज पर रिक्वायरमेंट ड्रम का ज़रूरत पड़ता है। टेंशनिंग अरेंजमेंट भी रहता है। Belt मान लीजिए कहीं belt को मेरा न्यू ज्वाइन करना पड़ेगा, कहीं ज्वाइन ख़राब हो गया तो ज्वाइनिंग के बाद belt शॉर्ट हो जाता है, तो उसके लिए जो प्रिवेंटिव मेजर्स लिया जाता है कि कुछ एक्स्ट्रा belt टेंशनिंग अरेंजमेंट द्वारा लूप टेकअप में रखा जाता है, जहाँ पे कभी belt belt का शॉर्टेज आता है तो उसको लूप टेकअप को एडजस्ट करके belt को टेंशन दिया जाता है और एडजस्ट किया जाता है स्मूथ रनिंग के लिए, belt को स्मूथ रनिंग के लिए। तो यानी कि टेंशनिंग अरेंजमेंट एक इम्पोर्टेंट फैक्टर है, नेसेसरी पार्ट है Belt Conveyor का, इसको टाइट रखने के लिए, नहीं तो वो belt belt स्लिप करेगा या नहीं चलेगा। Capacity of belt conveyor, belt जो हम लोग इंस्टॉल करेंगे तो उसका कैपेसिटी का हिसाब से इंस्टॉल करेंगे, कितना विड्थ का चाहिए, कितना लेंथ का चाहिए, उतना कितना कैपेसिटी है, तो कैसे कैपेसिटी Belt Conveyor का जो मटेरियल कैपेसिटी है तो कैसे कैलकुलेट करेंगे capacity of belt conveyor. Tough belt के लिए जो कैपेसिटी हम लोग डिसाइड करता है उसका फार्मूला है T is equal A B V ton per second में आता है। ये कहाँ, ये क्या है, ये cross section area of the material, यानी मटेरियल जिस क्रॉस सेक्शन पे वो रहता है उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया है, मटेरियल जहाँ जितना तक एरिया वो होल्ड करता है। यूजुअली ये कितना होता है, width square by ten to width square by twelve, width जहाँ पे डब्लू है विड्थ, तो belt का जो विड्थ होता है उसका square by ten to twelve vary करता है cross sectional area of material. B है bulk density ton per metre cube, V है speed of the belt conveyor in metre per second. ये तीनों वैल्यू हमारा अगर मिल जाए तो पुट करके जो मिलेगा टन पर सेकेंड में, ये है belt का कैपेसिटी।
अब है कुछ क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, in case a number of belt conveyor uh, conveyors are used in series, what arrangements is given to stop previous belt? मान लीजिए एक सीरीज में तीन चार belt मेरा चल रहा है, तो ये तीन belt में कोई एक ऑपरेटर यहाँ पे बैठा है, तो प्रीवियस belt को स्टॉप करने के लिए, आगे वाला belt को स्टॉप करने के लिए मेरा क्या सिस्टम का ज़रूरत होता है, क्या सिस्टम यूज किया जाता है? आंसर है सीक्वेंशियल कंट्रोल। सीक्वेंस या सीक्वेंशियल कंट्रोल। सीक्वेंस यूज करके अगर हम सीक्वेंस को दबाएंगे तो आगे वाला belt पूरा मेरा स्टॉप हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन है how a running belt can be stopped in case of emergency. Emergency का केसेस में मान लीजिए जो जो belt ऑपरेटर वो एक पर्टिकुलर belt चला रहा है, उस belt को स्टॉप करने के लिए कौन सा अरेंजमेंट दिया जाता है? ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन, कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा आंसर क्या है। थर्ड क्वेश्चन है, ये गेट 2013 में आया था, तो ये भी आप लोगों के लिए एक इजी क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। In a belt conveyor system function of the snab pulley is, क्या है snab pulley का फंक्शन क्या है? ऑप्शन ए दिया गया है clean the inner surface of the belt, option B clean the outer surface of the belt, option C increase the angle of contact of the belt with drive drum, option D decrease the belt tension. चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से कौन सा सही होगा प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइए। एक इजी क्वेश्चन है। थैंक यू ये वीडियो देखने के लिए। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा नेक्स्ट वीडियो के लिए। Thank you, thank you for watching this.